एक बेटा सभी लोग जरा कंफर्म कर दो, साउंड ओके है कि नहीं? साउंड ओके? साउंड ओके है? मेक मी कंफर्म जल्दी से बता दो मुझे जरा। चलो, तो आप सभी का स्वागत है। Good morning all, good morning India, आप सभी का स्वागत है। गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, सुप्रभात, राधे राधे। सभी लोग जुड़ चुके हैं, सभी लोग को गुड मॉर्निंग भाई, सभी लोग को गुड मॉर्निंग, सब श्री अकाल। साक्षी गुड मॉर्निंग बेटा, Tulsi Ram good morning, Sakshi good morning, Manya good morning, university good morning, Devti Shukla ji good morning बेटा, सभी को भाई गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग। और आज हम संडे आराम किया और आज मुलाकात हो रही मंडे को। आज के सेशन में मैं बता देना चाहता हूं पहले ही कि, आ, वन लाइनर बूस्टर भी है, टॉपिक वाइज भी है, एमसीक्यू भी है, ब्रेन बूस्टर भी है, तो बहुत ध्यान से कॉपी पेन लेके बैठ जाना भाई। अगला 45 मिनट्स कुछ नहीं सोचना है, बस फोकस करना है इस सेशन पे, ठीक है ना। और जहां भी डाउट हो मोस्ट वेलकम, ओके। तो एक बार सबसे पहला काम कर दो, लिंक को कॉपी करो, जहां तक हो सके लोगों को पहुंचा दो कि भाई क्लास स्टार्ट हो चुकी है। चलो आगे चलता हूं। आ, आज का थंबनेल देख के देख ही रहा होगा आपको कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम लोग पूरा डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ध्यान से डिस्कस करूंगा और हर वो क्वेश्चन पे बारीकियों से डिस्कस करूंगा जो कहीं ना कहीं Exams में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना बेटा। Good morning Neeraj, good morning भाई, सभी को भाई गुड मॉर्निंग, सभी को बहुत ही गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। चलिए आज का थॉट सबसे पहले लेते हैं, new day, new thought, new strength and new possibility. यानी लाइफ में एक चीज़ याद रखना, हमेशा नया दिन नए चांस लेके आता है लाइफ में। यानी हमने कल क्या खोया डजेंट मैटर, लेकिन हम आने वाले समय में क्या पा सकते हैं ये बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। तो हमेशा लाइफ में पॉजिटिव रहिए और हमेशा टारगेट टारगेट पे सोचिए कि क्या हमें करना है और क्या हमें सीखना है, यानी आज का दिन हम क्या सीख के आएंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट कर रहा हूं, सबसे पहले डेली स्टार्टर बूस्टर से स्टार्ट करता हूं। चलो सबसे पहले अगर लगातार न्यूज़ की बात करूं तो फीफा बहुत न्यूज़ में रह रहा है आजकल, है ना। फीफा का नाम सुना होगा सभी लोगों ने, जैसे इंडिया में बीसीसीआई है उसी प्रकार फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था वर्ल्ड में उसका नाम है फीफा। ध्यान से जरा समझते हैं, ठीक है। चलो अगर हम बात करते हैं इसका फुल फॉर्म तो याद रखना federation international de football association इसको कहते हैं फीफा। अभी हाल ही में न्यूज में सुना होगा आपने, India raise rise four spot to 104, यानी कि हमारी जो पोजीशन अभी हो गई है वो हो गई है वन जीरो फोर्थ नंबर की। यानी अभी हाल ही में जो फीफा ने रैंकिंग जारी की है उसमें हमारा जो पोजीशन है वो कितने नंबर पे है बेटा, 104 नंबर पे है। Next one, the Indian national team have move up a spot to 104 in the latest FIFA ranking, बिल्कुल सही है। द टॉप 6 रिमेन, यानी जो टॉप 6 नंबर पे थे वो अभी भी टॉप 6 पे है, कोई बदलाव बेटा नहीं हुआ। बेटा बहुत ही सही, गुड मॉर्निंग बेटा, एक बार दबा के लिंक को शेयर भी कर दो और कॉपी कर दो, ठीक है। Uh, yes, I will try to explain always, yes sure. यानी the top 6 remain unchange still, like Belgium continue to lead the ranking, France number 2 पे, ब्राजील नंबर 3 पे, इंग्लैंड नंबर 4 पे, पुर्तगाल नंबर 5 पे और नंबर 6 स्पेन। यानी जरा सोचो ये 6 वैसी कंट्री हैं जो विश्व में सबसे अच्छा फुटबॉल में नाम है इनका, ये टॉप 6 अभी तक चेंज नहीं हुई है। अगर थोड़ा हम बात करें वर्ल्ड कप को लेकर तो पता होगा अभी हाल ही में India to host two zero twenty twenty FIFA under 17 women world cup, यानी कि under 17 women's world cup India में होने वाला था, पता होगा पहले 21 में ही होने वाला था, लेकिन अब वो कब होगा 2022 में ड्यू टू कोरोना पैंडेमिक, ठीक है। आगे चलता हूं, अगर मैं बोलूं कि 2022 में कहां होगा तो 2022 में बेटा कहां पर होगा, याद रखना कतर में होगा। ध्यान से, 2022 में कहां होगा, कतर में होगा। 21 वाला पोस्टपोन हो गया। 26 में कहां होगा बेटा, याद रखना कनाडा में होगा, मैक्सिको में होगा और यूएसए मिलके तीनों करेंगे 2026 का। 2021 का जो फीफा का अंडर 20 मेंस का वर्ल्ड कप है वो याद रखना होने वाला है बेटा इंडोनेशिया में, ठीक है। 2021 का फीफा 17 का जो मेंस वर्ल्ड कप है बेटा वो होने वाला है कहां पर, याद रखना पेरू में होने वाला। अगर मैं बोलूं कि जो 2020 का फीफा 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप है वो कहां होने वाला है तो बिल्कुल याद रखना, कंफ्यूज मत होना, this is called India, this is called India, this is called India, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं। 2020 फीफा क्लब वर्ल्ड कप होने वाला है कहां पर, कतर में, बिल्कुल ठीक है। फीफा क्लब वर्ल्ड कप 21 का कहां होने वाला है, याद रखना चाइना में होने वाला है। अगर मैं बोलूं वर्तमान में कि फीफा के प्रेसिडेंट अभी राइट now कौन है तो याद रखना उनका नाम हमारा क्या है, ज्ञानिया इन्फेंटिनो। ज्ञानिया इन्फेंटिनो उसके वर्तमान में क्या है बेटा, याद रखना अभी वर्तमान में फीफा के बेटा प्रेसिडेंट हैं। यस ओके। चलो अगर मैं बोलूं कि इसकी शुरुआत कब हुई थी तो याद रखना इसकी शुरुआत हुई थी बेटा 21 मई 1901 में, यानी कि it was established by ऑर्गेनाइजेशन इन 1904 में इसकी स्थापना हुई थी। And where is the headquarter of FIFA? याद रखना the headquarter of FIFA in Zurich, यानी कि याद रखना ज्यूरिक में इसका हेडक्वार्टर है। This is called Switzerland. पता होगा आपको जो स्विट्जरलैंड है ना, उसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर होते हैं, ठीक है ना। इसमें एक हमारा क्या हो गया, फीफा। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। अगला चलते हैं। अभी हाल ही में पता होगा कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे थे साइक्लोन, ठीक है, पता होगा आपको, जैसे गति की बात करें, निवारा की बात करें, है ना। तो आज हम लोग उन साइक्लोन पे भी चर्चा करेंगे स्टार्टिंग में कि कहाँ कहाँ कौन सा साइक्लोन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा। चलो आगे चलते हैं। अगर मैं बोलूं सबसे पहले इंपॉर्टेंट समझना, लगातार न्यूज़ में भी आ रहा है साइक्लोन निवार। तो याद रखना जो साइक्लोन निवार है बेटा, वो कहीं ना कहीं याद रखना पुडुचेरी एंड तमिलनाडु में आया, इंपॉर्टेंट है, इट इज कॉल्ड वीवीआई, बिल्कुल याद रखना। और ये नाम which is taken by Iran ने दिया है, this is called Nivara, this is called Nivar. Next one cyclone, जिसका नाम है गति, यानी गति की बात अगर हम करें, गति की बात करें तो फास्ट की बात करें, गति जो कि याद रखना कहां पर आया है बेटा, सोमालिया में। कहां पर आया है, सोमालिया में। और ये जो नाम है गति, who has given, the answer is called name given by India. Okay, next one VVI कर लो भाई इसको भी, 2020 का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट अगर कोई साइक्लोन आया है उसका नाम है क्या, गोनी, जो कि कहां पर आया है बेटा, याद रखना ये आया है बेटा फिलीपींस में। कहां पर आया है, फिलीपींस में। नेक्स्ट वन हाइसन, अगर मैं बोलूं टाइफोन, ये आया बेटा कहां पर, जापान और साउथ कोरिया में। फिर, फिर से बोल रहा हूं, पहला हमारा it is very important Nivar, दूसरा हमारा वेरी इंपॉर्टेंट गति, तीसरा हमारा वेरी इंपॉर्टेंट इसका नाम है गोनी, चौथा हमारा fourth number is very important इसका नाम हमारा है टाइफोन हाइसन। यानी these are the four important cyclone which is very important in the current scenario. Yes, okay, चलो आगे चलो बेटा, मुझे एक बार कंफर्म कर दो सभी लोग, क्लियर? आगे चलता हूं। अगर मैं बोलूं स्टॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है अमांदा। ये कहीं ना कहीं अगर मैं बोलूं तो न्यूज में रहा था, जो कि याद रखना एक कंट्री है ई आई सलावाडोर, उसको हिट किया, this is called Amanda. Storm Cristobal, Cristobal की बात करें तो याद रखना ये लुसियाना में हिट किया, जो न्यूज में रहा, ठीक है। अगर मैं बात करूं साइक्लोन बेटा याद रखना निसागरा, जो कहीं ना कहीं इंडिया के रिस्पेक्ट में बहुत इंपॉर्टेंट रहा। निसागरा बेटा कहां पे आया तो याद होगा ये महाराष्ट्र में भी रहा था और ये गुजरात में भी रहा था निसागरा, यानी कि महाराष्ट्र और गुजरात में। और ये जो नाम है वो किसने दिया था बेटा याद रखना, ये दिया गया था बांग्लादेश के द्वारा। नेक्स्ट वन, उसके बाद अगर मैं बोलूं Amphan, it is very important, जो कि पता होगा आपको उड़ीसा और कहीं ना कहीं वेस्ट बंगाल के प्रांतों में इसका असर देखा गया था और इसको जो नाम दिया गया, नाम किसने दिया बेटा? थाईलैंड से। यानी कि ये हुआ हमारा क्या, साइक्लोन जो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, हमने उसको सबको इकट्ठा किया एक जगह, ठीक है। ओके बेटा एक बार सभी लोग मुझे कंफर्म कर दो, साउंड ओके है कि नहीं, और अगर साउंड ओके है तो एक बार दबा के शेयर कर दो, लाइक भी कर दो जल्दी से सेशन को, जो भी लोग देख रहे हैं, ठीक है। यस चलो ओके, आगे चलता हूं। आते हैं आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे जो कहीं ना कहीं बहुत जरूरी है हम सभी के लिए, ऐसे बैंकिंग हो चाहे किसी भी Exams को हम अगर तैयारी करते हैं तो, ठीक है। चलो सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी हाल ही में एक बहुत प्यारा सा नेम न्यूज में रहा, इसका नाम है जलीकट्टू। तो जलीकट्टू को पता होगा इंडिया की तरफ से as a official entry for best international feature film category में भेजा गया है। नाइन्टी थर्ड नंबर का जो एकेडमी अवार्ड ऑस्कर होने वाला है 2021 में। तो आपको बताना है ये जो जलीकट्टू मूवी है यह कौन से लैंग्वेज में है। तो याद रखना जो ये लैंग्वेज है बेटा इसका नाम है मलयालम। क्या नाम है? ये बहुत फेमस, आ, एक मूवी है, मलयालम में बनाई गई है, जिसको ऑस्कर में इस साल भेजने की बात कही गई इंडिया के तरफ से, ठीक है। ये बहुत बड़े सम्मान की बात है। अगर आपको पता होगा एक बहुत फेमस फाइटिंग भी होती है, बैल bull fighting, this is also known as Jallikattu, जो कहीं ना कहीं केरला में बहुत फेमस होता है, है ना। और अगर मैं बोलूं कि इसके जो राइटर हैं, सॉरी जो डायरेक्टर हैं, उनका नाम बड़ा यूनिक है, उनका नाम है लीजो जोस। क्या नाम है? लीजो जोस, यानी कि लीजो जोस इस फिल्म के डायरेक्टर हैं, निर्देशक हैं। आगे चलते हैं। अभी हाल ही में union minister for road transport and highway, पता होगा आपको, जो कि नितिन गडकरी साहब हैं, और साथ में बेटा ये क्या है याद रखना, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के भी वर्तमान में क्या है, मंत्री हैं। इन्होंने करीब 16 नेशनल हाईवे जो कि प्रोजेक्ट कहां पर है बेटा याद रखना, उत्तर प्रदेश में है, इसका शुभारंभ किया। आपको बताना है इसकी जो कॉस्टिंग है लगभग कितनी थी, तो याद रखना लगभग ये जो प्रोजेक्ट है वो करीब है 7,500 करोड़ रुपए का। मैं फिर से बोल रहा हूं, पॉइंट नंबर 1, वह स्टेट कौन सा हमारा हो गया बेटा, Uttar Pradesh is the right answer. How many national highway के उद्घाटन किया गया, 16 हो गया, बिल्कुल सही है। मिनिस्ट्री कौन देख रहा है, उसका नाम है क्या, union minister for road transport and highway, उनका नाम है नितिन गडकरी साहब। ये और क्या देख रहे हैं, तो देख रहे हैं याद रखना माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस को भी यही देख रहे हैं। टोटल लागत कितनी हो गई, 75,000 करोड़ रुपए इसकी लागत होगी। आगे चलते हैं।
दुनिया का ऐसा कौन सा सिटी है जो सबसे ज्यादा कनेक्टेड रहा, जहां पे लोग आए गए और बहुत ज्यादा? This is called world most connected city. दुनिया का सबसे जुड़ा शहर कौन सा है, बताओ भाई जल्दी से। Yes, the answer is called, उसका बिल्कुल सही आंसर आ गया, उसका आंसर हमारा हो गया Shanghai is the right answer. अगर मैं बोलूं शंघाई के बारे में, पता होगा इसने अभी हाल ही में लंदन को सरपास किया, यानी पहले कौन था? लंदन था, लेकिन अब कौन है? शंघाई है। अगर मैं बोलूं 2019 में जरा देखिए, अगर मैं बोलूं तो लंदन नंबर वन पे था, लेकिन इस बार कौन आ गया? शंघाई आ गया। अगर मैं बोलूं लास्ट ईयर कौन था, तो शंघाई टू पे था, इस बार वन पे चला गया। यानी कि these are the London, Shanghai, New York top three थे, इस बार क्या हो गया? Shanghai, Beijing, Guangzhou, this top three, um, city, जो कि कहीं ना कहीं पता होगा आपको चाइना से हैं। और इसका एक ये भी रीज़न होगा, पता होगा आपको, इस कोरोना काल में कहीं ना कहीं चाइना से जो, आ, लोग आए और गए बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा चाइना, तो इसी कारण से जो इस बार दुनिया का सबसे मोस्ट कनेक्टेड सिटी में आया शंघाई नंबर वन पे चला गया, और then after Beijing and Guangzhou तीनों ही चाइना के हैं। ठीक है, ये जो रिपोर्ट बनाता है कौन बनाता है याद रखना, the international air transport association इस रिपोर्ट को निकालता है, इसको कहते हैं हम लोग आई ए टी ए। आगे चलता हूं। अभी हाल ही में बहुत इंपॉर्टेंट एक नॉलेज पोर्टल स्टार्ट किया गया है, क्लाइमेट चेंज नॉलेज पोर्टल। उस केंद्रीय मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने भी हाल ही में भारत जलवायु परिवर्तन ज्ञान पोर्टल लॉन्च किया है। नितिन गडकरी साहब, रविशंकर प्रसाद साहब, प्रकाश जावड़ेकर साहब, रमेश पोखरियाल जी, या इनमें से कोई नहीं। तो पता होगा आपको अभी हाल ही में जो इंडिया के ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं जिनका नाम है प्रकाश जावड़ेकर साहब, उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया। ये क्या है जरा समझते हैं। जब भी सरकार कुछ भी चेंज करेगी रिलेटेड टू द क्लाइमेट, और जो भी अपडेट इंफॉर्मेशन होगी आपको इस पोर्टल पर हमेशा मिलेगी। This is called climate change knowledge portal started by government of India recently. और वर्तमान में कौन अभी इसके मन-, अ, इन्होंने स्टार्ट किया कि नहीं, प्रकाश जावड़ेकर साहब। मुझे बता दो जल्दी से कि अभी राइट now Ravishankar Prasad ji कौन सी मिनिस्ट्री देख रहे हैं, मुझे बता दो। और मुझे ये भी बता दो जल्दी से कि जो रमेश पोखरियाल निशांक जी है वो कौन सी मिनिस्ट्री देख रहे हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि आप आंसर दे लोगे। बिल्कुल सही बेटा, बताओ जल्दी से। नितिन गडकरी तो बता दिया मैंने, दो मिनिस्ट्री देख रहे हैं, हाईवे भी देख रहे हो, साथ में क्या देख रहे हैं, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को भी देख रहे हैं। आपको बताना है जो रविशंकर प्रसाद हैं और साथ में जो रमेश पोखरियाल जी हैं वह कौन सी मिनिस्ट्री को देख रहे हैं।
देखो आशीष ने आंसर भी दे दिया, अनीश ने भी आंसर दे दिया, बिल्कुल सही है। जो हमारा रवि शंकर प्रसाद जी हैं वो लॉ मिनिस्ट्री देख रहे हैं, और साथ में जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, जो पहले एचआरडी था, वो देख रहे हैं कौन? रमेश पोखरियाल निशंक जी देख रहे हैं। आगे चलता हूं। अभी हाल ही में ध्यान से समझना इसको जरा, who among the following launch NAFED honey FPO programme, यानी अभी हाल ही में से किसने नेफेड के हनी एफपीओ कार्यक्रमों की शुरुआत की? स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन नहीं, प्रकाश जावड़ेकर जी नहीं, ट्राइबल मिनिस्ट्री अर्जुन मुंडा नहीं, लेकिन स्टार्ट किसने किया? जो हमारे इंडिया के क्या है, नरेंद्र सिंह तोमर, जो इंडिया के एग्रीकल्चर मिनिस्टर है। समझना ही क्या है ये, यहाँ दो चीज़ें बड़ी ध्यान समझने वाली है। जो पहला है बेटा वो है एनएफएडी, और जो दूसरा बेटा है समझने वाला वो ध्यान से रखना, उसका नाम है क्या, एफपीओ। और इन, इस न्यूज़ में जो मेन पॉइंट है जिसकी बात चर्चा की जा रही है उसका नाम याद रखना, सुना होगा आपने हनी, जो नहीं हनी हम लोग कृत्रिम रूप से निकालते हैं, उसकी जो बिजनेस होता है उसके बात उसकी हो रही है, ठीक है। जरा देखते हैं, थोड़ा समझते हैं। सबसे पहले the union minister for agriculture and समझना फार्मर वेलफेयर नरेंद्र सिंह तोमर ने अभी पांच फाइव फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है जिसको कहते हैं एफपीओ, ध्यान से फाइव फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को कहते हैं एफपीओ, ध्यान रखना, जिसने इसकी शुरुआत की। चलो आगे चलते हैं। These FPO programme are launch with respect of production of honey, यानी बात हो रही है कि शहद का जो उत्पादन हो वो कैसे हो, शहद का जो उत्पादन हो किस तरीके से हो, उस पर बात चर्चा की जा रही है, ठीक है ना। अगर हम आगे बोलें फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट, एक हमारा कौन सा हो गया एफपीओ, एक पता होगा शेयर मार्केट में एफपीओ होता है, फर्दर पब्लिक ऑफर ये दूसरा है। ये बात हो रही है एग्रीकल्चर की, फाइव फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना। The programme belong to NAFED, ध्यान से नेफेड का फुल फॉर्म, ध्यान से नेफेड का फुल फॉर्म नेशनल बेटा agriculture cooperative marketing federation of India. मैं फिर से बोल रहा हूं, national agriculture cooperative marketing federation एक संस्था है जो एग्रीकल्चर पे काम करती है। Under the formation of promote promotion of 10,000 FPO, यानी कि करीब 10,000 एफपीओ स्कीम पे काम करने की बात कही जा रही है, ठीक है। चलो बेटा, very good morning, very good morning. It is launched in 5 Indian state, यानी याद रखना ये 5 राज्यों में बेटा चलाया जा रहा है। पहला हमारा क्या हो गया, वेस्ट बंगाल, दूसरा हमारा क्या हो गया? बिहार। तीसरा हमारा क्या हो गया? मध्य प्रदेश। चौथा हमारा क्या हो गया? उत्तर प्रदेश। और पांचवा हमारा क्या हो गया? राजस्थान। यानी याद रखना ये जो हनी वाला प्रोग्राम है ये भारत के पाँच राज्यों में चलाया जा रहा है। ओके, क्या क्या डेटा हम लोग को यहाँ से कॉल करना है? पहला, इस योजना की शुरुआत किसने की? तो याद रखना जो इंडिया के एग्रीकल्चर मिनिस्टर उन्होंने इसकी शुरुआत की। दूसरा, नेफेड का फुल फॉर्म क्या हो गया? तीसरा, एफपीओ का फुल फॉर्म हो गया। चौथा, यह योजना कितने राज्यों में चलाई जा रही है और यह योजना किससे रिलेटेड? तो याद रखना ये हनी से रिलेटेड है, बात हो रही है शहद से, ठीक है। The aim behind this launch is to promote FPO which will result in agriculture reform in India, यानी कहीं ना कहीं खेती को बढ़ावा देने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई। चलो आगे चलता हूं। अभी हाल ही में which government entity has recently launched a digitized online human resources management, यानी याद रखना फुल फॉर्म HRMS यानी कि ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट सिस्टम, यानी HRMS कहते हैं, किस सरकारी संस्था ने हाल में ही एक डिजिटल मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली की शुरुआत की? तो याद रखना सारे एम्प्लॉय अब देख सकते हैं सारा डेटा अपना ऑनलाइन, यानी मेरा ब्यौरा क्या है, हमारा क्या एक्सेस है, मेरा क्या पेरोल, सब कुछ दिखेगा क्या ऑनलाइन। वो स्टार्ट किया है किसने बेटा? याद रखना उसका नाम है, बिल्कुल सही, उसका नाम है भारतीय रेल ने भी हाल ही में अपने एम्प्लॉयज के लिए एक नया HRMS online portal launch कर दिया। मुझे बताओ जरा जल्दी से इंडिया में अभी टोटल कितने रेलवे जोन हैं? मुझे बताओ अभी इंडिया में टोटल कितने रेलवे जोन हैं, और मुझे बताओ इंडिया में अभी वर्तमान में जो हमारे रेलवे मिनिस्टर तो पीयूष गोयल जी हैं, इसके चेयरमैन कौन हैं? मुझे बताओ जल्दी से। पहला जोन, और मुझे दूसरा बताओ इसके चेयरमैन कौन है, जल्दी से बता दो मुझे आंसर, मुझे पूरा भरोसा है। बिल्कुल सही, यस बेटा गुलशन, बिल्कुल सही, thank you thank you thank you thank you बेटा। बेटा Rishabh good morning, very good morning. Hmm good. चलो अगर मैं बोलूं कि कितने रेलवे जोन है तो याद रखना 18 हैं टोटल। कितने हैं? 18 हैं, 18 हैं। Indian railway divide its operation into zone which are further subdivided into division, each having a divisional headquarter. There are total eighty, 18 zone है। यानी याद रखना पहले 17 था, एक नया भी ऐड हुआ आ, दक्षिण में तमिलनाडु में, तो 17 18 हो गए। जो विनोद कुमार यादव जी हैं याद रखना वो वर्तमान में याद रखना become the first CEO of railway board, यानी कि इंडिया में पहली बार कोई बना है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, इसको कहते हैं सीईओ।
वो बने हैं कौन? विनोद कुमार यादव जी। आगे चलता हूं। अभी हाल ही में with which country India has extended the MOU for cooperation on nuclear energy also called 123 agreement for another 10 year, यानी आपको बताना है किस देश के साथ भारत ने परमाणु ऊर्जा पर सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन, जिसे हम 123 समझौता भी कहते हैं, को अगले 10 वर्षों के लिए फिर बढ़ा दिया है। वह कंट्री कौन सी है? उस कंट्री का नाम है हमारा है यूएसए। अगर मैं बताऊं आपको ना कि जो यूएसए है इस एग्रीमेंट को 123 क्यों कहते हैं, जरा समझिए, रीजन समझिए, रीजन क्या है। It is a section 123 of USA Atomic Energy Act of 1945 54, यानी कि यूएसए में याद रखना जो एटॉमिक एनर्जी के लिए, जो एटॉमिक एनर्जी के लिए एक एक्ट है, इसका नाम है 1954, उसके सेक्शन में 123 में इसके बारे में कहा गया, इसीलिए इसको कहते हैं क्या, 123 समझौता भी कहा जाता है। करीब 25 कंट्रियों के साथ यूएसए ने अभी तक ये समझौता कर चुका है। ठीक है बेटा, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। अगला, who is the present secretary general of United Nation? आपको गलत नहीं होना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र यूएन के वर्तमान महासचिव कौन है? अगर मैं बोलूं कि जो टेड्रस एडहेनोम है, अगर मैं बोलूं इसके बारे में तो पता होगा आपके ये, ये है डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड है। अगर मैं बोलूं हेनरिटा, तो ये कहीं ना कहीं रिलेटेड है बेटा यूनेस्को से। अगर मैं बोलूं क्रिस्टीना जॉर्जिवा, तो पता होगा आपको यह रिलेटेड है बेटा किससे, आईएमएफ से, उनकी चेयरमैन है। तो आंसर कौन सा बचा बेटा, एंटोनियो गुटरेस। ये जो बेटा है रिलेटेड किससे है बेटा, बिल्कुल सही बोला आपने, यूएनओ से। अगर मैं बोलूं यूएनओ के बारे में तो पता होगा आपको इसमें टोटल 193 मेंबर हैं, पहला चीज। अगर मैं बोलूं कि इसका हेडक्वार्टर बेटा कहां पर है तो याद रखना इसका हेडक्वार्टर बेटा न्यूयॉर्क में है। ठीक है, चलो, और यही है क्रिस्टीना जॉर्जिवा जो आईएमएफ की रिलेटेड है। चलो अगला, अभी हाल ही में प्रगति न्यूज में रहा। प्रगति समझना ध्यान से, P R A G A T I, Pragati news में आपको बताना है यह प्रगति का फुल फॉर्म क्या है। ये बेटा वेरी गुड, वेरी गुड बेटा रश्मि, 190 मेंबर, बिल्कुल सही। हम्म याद रखना इसका जो आंसर हो गया proactive, proactive governance and timely implementation, यानी सरकार ने इस प्रगति की शुरुआत 2015 में की गई थी कि सरकार जो भी काम करती है उसकी कंडीशन क्या है, उसका प्रोग्रेस क्या है, ये सारा काम प्रगति देखती है। अगर मैं बोलूं तो इसकी अभी हाल ही में 33 मीटिंग हुई है जिसको हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में क्या किया है, जाके उद्घोषण किया है। इसका उद्देश्य प्रो सक्रिय प्रशासन और परियोजनाओं का समय पर कार्यान्वयन होने के लिए करने के लिए उद्देश्य से किया गया। 2015 में इसका स्थापना की गई। यह एक बहु मॉडल और बहुउद्देशीय मंच है जिसका उद्देश्य एक आम आदमी की शिकायतों का समाधान भी करना है कि कहीं कुछ योजनाओं में लग रहा है कि प्रॉब्लम है तो यहाँ पे आपको हेल्प मिलेगी। यह भारत सरकार की परियोजनाओं की निगरानी समझना और समीक्षा भी करता है और राज्य सरकारों द्वारा हरी झंडी दिखाने वाली परियोजनाएँ भी इस दायरे में है। यानी कि कहने कहीं सरकार कोई भी योजना पे अगर काम करेगी तो उस योजना का प्रोग्रेस क्या है, उस स्कीम का कंडीशन क्या है, वह स्कीम सही से जा रही कि नहीं, ये सारा काम कौन देखती है, Pragati, proactive governance and timely implementation. Okay, चलो आगे चलते हैं। आते हैं टुडे के वन लाइन नॉलेज पर कि भाई वन नॉलेज चलो थोड़ा देखा जाए आज का, ठीक है। चलो पता होगा the current system, the current system of the Indian government to issue note is minimum reserve system. यानी याद रखना इंडिया में अगर करेंसी छापी जाती है बेटा तो वह इस सिस्टम पे छापी जाती है, उसको कहते हैं एमआरएस। पहली चीज है याद रखना। Under this policy the minimum reserve to be maintain in form of gold and foreign exchange should consist of rupees 200। यानी कि याद रखना इस एमआरएस में याद रखना टोटल रखना होता है कितना आरबीआई को, 200 करोड़ का लगभग रखना होता है क्या अपने पास करेंसी का स्टॉक, ठीक है, okay, in the name of foreign exchange. अगर मैं बोलूं out of this reserve the value of gold to be maintain in rupees 115 crore, यानी कि ओके 200 करोड़ रुपया टोटल रखना होता है अगर करेंसी को छापना है, उस 200 करोड़ रुपीस में से करीब 115 का रखना होता है क्या, ओनली रखना होता है बेटा गोल्ड। यानी कि आपको अगर इंडिया को आरबीआई को करेंसी छापनी है तो वह अपने पास 200 करोड़ का रिजर्व मेंटेन करेगा, उस 200 करोड़ रुपीस में से 115 का रखेगा क्या, ओनली गोल्ड रखना, यह उसका कंपलसरी है। और जो बाकी अमाउंट हमारा बच गया 85 करोड़ रुपीस, यानी कि याद रखना जो बचा कितना 85 करोड़ रुपए, वो या तो कैश में रख सकता है, या तो गोल्ड में रख सकता है, या तो सरकारी प्रतिभूति लाइक ट्रेजरी बिल हो गया, एनएससी हो गया, बॉन्ड हो गया, जिसको सरकार जारी करती है। यह इंडिया में सबसे पहले अगर इंट्रोड्यूस हुआ तो याद रखना ये इंट्रोड्यूस हुआ 56 में, और रिप्लेस किसको किया था? प्रोपोर्शनल रिजर्व सिस्टम, यानी इस प्रणाली को अनुपातिक रिजर्व प्रणाली की जगह 1956 में पेश किया गया था first time. Got it to all of you? बेटा कोई सुने हिमा, देर है दुरुस्त है, आगे चलते हैं। रिसेंटली, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से समझना। Recently which of the following longest service chief minister of Assam pass away? अभी हाल ही में आसाम के निम्नलिखित में से सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? याद रखना यही हमारा भारत का नक्शा और यहीं पर आसाम है। यहाँ पर बेटा क्या है? आसाम है, ठीक है ना। तो याद रखना जो आंसर हमारा है वो है तरुण गोगोई साहब। सबसे ज्यादा लंबे समय तक ये रहे थे क्या? आसाम के मुख्यमंत्री। अगर मैं इनके बारे में थोड़ा चर्चा करूं, मैं अपने को हाइड कर रहा हूं, जरा समझना। तरुण गोगोई साहब जो 36 में जन्म हुए, उनका निधन हो गया 23 नवंबर 2020 को निधन हो गया at Guwahati medical college and hospital में, पता होगा ड्यू टू कोविड 19। अगर थोड़ा हम आसाम के बारे में कहें तो पता होगा इसकी जो कैपिटल है वो दिसपुर है, पहला हो गया। यहां पर टोटल 33 डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं। अगर मैं बोलूं यहां पर कौन गवर्नर है, उनका नाम है जगदीश मुखी जी, यहां के क्या हैं? गवर्नर हैं। सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद सोनोवाल यहां के याद रखना चीफ मिनिस्टर हैं। टोटल यहां पर जो एमएलए होते हैं, टोटल एमएलए जो एमएलए होते हैं बेटा, जो विधानसभा कहते हैं, वो टोटल 126 सीटें हैं। अगर मैं बोलूं कि यहां पर लोकसभा की कितनी सीटें हैं तो याद रखना यहां पे लोकसभा की करीब 14 सीटें हैं। और अगर मैं बोलूं कि यहां पर राज्यसभा की कितनी सीटें हैं बेटा, तो याद रखना यहां पे राज्यसभा की करीब 7 सीट्स हैं। ओके, आसाम बेटा बिल्कुल सही बोला बेटा आपने, हाँ, तरुण गोगोई, रंजन गोगोई, उनके बेटे रंजन गोगोई, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला, recently who has been elected ICC new chairman. अभी हाल में ही पता होगा आपको आईसीसी के नए चेयरमैन बनाए हैं, उनका नाम क्या है? शरद पवार, मुस्तफ़ा कमाल, ग्रेग बार्कले, जहीर अब्बास या कोलिन कॉड्री। पता होगा आपको शशांक मनोहर जी जो पहले आईसीसी के चेयरमैन थे, उन्होंने स्टेप डाउन किया इस ईयर, इसलिए उनको रिप्लेस करने के लिए अब नए मेंबर बने हैं। उनका नाम है क्या? न्यूजीलैंड के हैं ग्रेग बार्कले। कहाँ के हैं बेटा ये? न्यूजीलैंड के हैं।
अगर मैं इनके बारे में थोड़ा सा चर्चा करूं तो जरा समझना। The New Zealand Greg Barclay was elected as new independent chairman of the International Cricket Council ICC after the second round of voting. He succeed India Shashank Manohar, यानी कि इन्होंने शशांक मनोहर को रिप्लेस किया। नंबर वन, अगर हम दोबारा देखें कि आईसीसी के बारे में तो उसका मोटो क्या है, क्रिकेट फॉर गुड, बिल्कुल ठीक है। याद रखना यह है 1909 में बन के तैयार हो गया था, करीब 111 साल पहले। अगर मैं बोलूं कि इसका वर्तमान में हेडक्वार्टर बेटा कहाँ है तो याद रखना दुबई में है प्रेजेंट में, जो कि 2005 से लगातार है। अगर मैं बोलूं इससे पहले कहाँ था तो याद रखना वो लंदन में था बेटा। कहाँ पे था? यूके लंदन में था। अगर मैं बोलूं कि इसमें टोटल कितने मेंबर हैं तो याद रखना इसमें मेंबर हैं टोटल 104 मेंबर हैं, बिल्कुल सही है। वर्तमान में जो उसके चेयरमैन उनका नाम है ग्रेग बार्कले, बिल्कुल सही है। और याद रखना इसके सीईओ इंडिया की तरफ से हैं मनु सहानी, महू सहानी इनके क्या है बेटा, याद रखना सीईओ है इंडिया की तरफ से, ठीक है बेटा, वेरी गुड। अगला, recently which of the following bank achieved 1 million follower. जरा सोचो अभी ऐसा कौन सा bank हो गया है जिसके ट्विटर पर करीब 1 मिलियन फॉलोवर हो चुके हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। और उस bank का नाम अगर मैं बोलूं तो याद रखना उस bank का नाम क्या है, गेस करो। दुनिया का सबसे अमीर सेंट्रल bank, उस bank का नाम है, आंसर हमारा हो गया रिजर्व bank ऑफ इंडिया। इसके करीब जरा देखो 1 मिलियन फॉलोवर हो चुके हैं ट्विटर में। विश्व में ऐसा कोई bank नहीं सेंट्रल bank जिसके इतने ज़्यादा फॉलोवर हैं। अगर मैं बोलूं वर्तमान में बेटा याद रखना तो श्री शक्तिकांता दास जी आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर हैं, बिल्कुल सही है। बीपी कनगू जी डिप्टी गवर्नर हैं, बिल्कुल सही है। महेश कुमार जैन जी डिप्टी गवर्नर हैं, बिल्कुल सही है। एमडी पात्रा जी डिप्टी गवर्नर हैं, बिल्कुल सही है। और साथ में श्री एम राजेश्वर राव, पता होगा आपको, जो एकदम न्यू हैं, ये हैं आरबीआई के फोर्थ नंबर के डिप्टी गवर्नर। आगे चलता हूं। Recently which of the following state government planning to impose Gau Mata tax. पता होगा अभी हाल ही में एमपी ने एक नया कैबिनेट भी बना दिया है, इसका नाम है काउ कैबिनेट। अगर आपको पता होगा इंडिया का पहला ऐसा स्टेट है, इंडिया का पहला बेटा ऐसा स्टेट है, उस स्टेट का नाम है एमपी, जिसने काउ कैबिनेट बनाया।
यानी कि इनका कहना है कि भाई हम स्पेसिफिक ध्यान देंगे गाँव में, गाँव हमारी माता है, कहते हैं ऐसा कि गाय हमारे बेटा बिल्कुल माता है, बिल्कुल सही है। अब जरा समझना, और उन्होंने एमपी ने ही याद रखना कहा है कि एक लिवाई की है सेस, जैसे हम लोग को पता होगा एक, एक सेस देना होता है सर्टेन इनकम के ऊपर, तो उन्होंने एक सेस, अ, इम्पोज किया है to raise money for the welfare of the cow, यानी कि अगर स्टेट में काउ के बारे में संरक्षण की बात कही जा रही है तो कहीं ना कहीं योगदान सभी का होना चाहिए। वेरी गुड। अगर थोड़ा सा मैं यहां थोड़ा समझूं, जरा समझना ध्यान से, जो मध्य प्रदेश है उसकी जो राजधानी है बेटा वह भोपाल है, बिल्कुल सही है। अगर मैं बोलूं कि which is the largest city of MP, तो उसका नाम हमारा क्या हो गया बेटा, इंदौर हो गया, बिल्कुल ठीक है। यहां पर जो गवर्नर है बेटा उनका नाम है आनंदीबेन पटेल, तो साथ में बेटा यूपी की भी गवर्नर हैं और उनको एमपी का दिया गया है क्या, एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे कोश्यारी साहब को दिया गया है, अ, महाराष्ट्र का और गोवा का। अगर मैं बोलूं कि यहां पर एमएलए यानी कि विधानसभा की कितने सीटें हैं, तो याद रखना 230 सीट्स हैं, जिसमें से, और लोकसभा की कितनी सीट्स हैं, 29 सीट्स बेटा हैं, बिल्कुल याद रखना। इसमें मात्र एक सीट जीती, आ, कांग्रेस, बाकी सारा किसने जीती, बीजेपी ने। राज्यसभा की जो सीटें हैं बेटा याद रखना यहाँ पर टोटल 11 सीटें हैं, और याद रखना पूरे इंडिया में इन टर्म्स ऑफ, आ, रैंकिंग, तो याद रखना इंडिया में इसकी रैंकिंग कितने हैं बेटा, फिफ्थ नंबर पे है। मुझे बताओ जरा जल्दी से, मजा आ जाएगा, मुझे बताओ कि एमपी के अगल-बगल कौन से राज्य हैं, मुझे बताओ एमपी के अगल-बगल मुझे बताओ जल्दी से कौन-कौन से स्टेट हैं, उसके नाम बताओ मुझे जल्दी से कि बेटा एमपी के बगल में वो स्टेट्स हैं, मुझे बताओ आंसर क्या होगा जल्दी से। एमपी के बगल में कौन-कौन से स्टेट हैं मुझे बताओ जल्दी से। बेटा mister Rohit Kumar Baghel good afternoon बेटा, good afternoon, good afternoon, good afternoon बेटा, गुड आफ्टरनून। रस-, ऋषभ पटेल जी बेटा गुड आफ्टरनून, बिल्कुल सही है। यस बेटा रश्मि आपने बिल्कुल सही बोला, clean city Indore, clean city Indore is the right answer, बिल्कुल सही। यस बॉबी, एमपी की बेटा बिल्कुल, एमपी के बगल में कौन से स्टेट्स हैं मुझे बताओ जल्दी से, मुझे देखना है कि आंसर कितने आते हैं। तुलसी राम जी ने कहा छत्तीसगढ़, बिल्कुल ठीक है। शहीद फहाद इस्लाम ने कहा यूपी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। महाराष्ट्र भी आ गया और बिहार भी आ गया। जरा देखिए साक्षी ने बिहार भी कह दिया, यूपी ने कह दिया। जरा देखिए आंसर, हम जरा समझना इसको ध्यान से जरा, ठीक है, मैं अपने को हाइड कर रहा हूं। यहां का जो डांस है उनको कहते हैं मंच, समझना ध्यान से। यहां की जो मैमल है उसको कहते हैं बारासिंघा।
यहाँ का जो बर्ड है उसको कहते हैं इंडियन पैराडाइज फ्लाई कैचर। यहाँ की जो फिश है उसको कहते हैं महसीर। यहाँ का जो फ्लावर है उसको कहते हैं पैरेट ट्री। यहाँ का जो फ्रूट्स है उसको कहते हैं मैंगो। और यहाँ का जो ट्री है उसको कहते हैं बनाने यानी कि बरगद का पेड़। These are the famous part of MP. अगर मैं बोलूं तो देखो एमपी के बगल में राजस्थान भी है, एमपी के बगल में देखो उत्तर प्रदेश भी है, एमपी के बगल में देखो छत्तीसगढ़ भी है, एमपी के बगल में अगर मैं बोलूं तो महाराष्ट्र भी है, एमपी के बगल में जरा देखो गुजरात भी है, और एमपी के बगल में अगर मैं देखूं तो शायद बिहार नहीं आता है। यानी कि एक, दो, तीन, चार, पांच, करीब पांच राज्यों से घिरा हुआ हमारा प्रदेश है एमपी। गुड बेटा, यस बेटा, वेरी गुड, बहुत ही बेटा। बिहार देखो एमपी के क्या बगल में है कहीं भी? क्या आपको दिख रहा है बिहार कहीं भी नक्शे में बगल में है? देखो ना जरा, बिहार क्या बगल में है एमपी के? कहीं भी नहीं। इसके बगल में यूपी है, इसके बगल में क्या है बेटा? यूपी है। इसके बगल में बेटा कौन है? छत्तीसगढ़ है। इसके बगल में बेटा कौन है? महाराष्ट्र है। इसके बगल में कौन है? गुजरात है। और इसके बगल में कौन है बेटा? राजस्थान। देखो यही होता है एग्जामिनेशन में, सब लोग ने मारा, बहुत लोगों ने मारा बिहार, पर बिहार इसके बगल में नहीं आता है। Got it all of you बेटा? यस, पता चला एग्जामिनेशन में ऐसा ही होता है। आप जितना ज्यादा बेटा नक्शे से पढ़ोगे ना उतना चीजें आपको आसान होगी, है ना। चलो बिल्कुल बेटा सही, बिल्कुल सही बोला आपने। करीब छह नॉट पांच बेटा याद रखना बॉबी, टोटल बेटा सिक्स, फाइव स्टेट्स ऐसे हैं जो एमपी के बगल में, बिल्कुल सही बोला आपने। चलो आगे चलते हैं। अगर कहीं भी कुछ डाउट है किसी को तो बिना संकोच के आप इस ग्रुप में डाल देना। यह ग्रुप जो बेटा है वो आप ही का ग्रुप है, मेरा ग्रुप नहीं है। आप सर्च करो टेलीग्राम पे, उसका नाम है राजीव Mahendras जीए। यहाँ पर क्लास की बेटा पीडीएफ भी डाली जाती है और साथ में यहाँ पर डेली नौ बजे रात में क्विज भी होता है। तो जरूर बेटा पार्टिसिपेट करो अगर अपने आप को आपको परफॉर्म अच्छा कराना है तो। चलो अगला, अभी हाल ही में जो कमला हैरिस हैं वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आई। अभी हाल ही में जो कमला हैरिस हैं वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही। आपको बताना है जो कमला हैरिस हैं वो भारत के कौन से प्रदेश से रिलेटेड हैं? वह भारत के कौन से प्रदेश से बेटा रिलेटेड है? तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश या वेस्ट बंगाल?
याद रखना जो कर्नाटका तमिलनाडु, यानी वो कहीं ना कहीं तमिलनाडु से रिलेटेड है, ठीक है। अब पता होगा यह अमेरिका की फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट बन के रेडी हैं, यानी कि इन अमेरिका में इनसे पहले कोई भी नहीं बना था अभी तक क्या vice president as a women, ठीक है। याद रखना यह डेमोक्रेटिक पार्टी की है। She will become the vice president on January 2021 और ये हटाने वाले हट, किनको रिप्लेस करेंगी? माइक पेंस को। किनको हटाएँगे करेंगी? माइक पेंस को। ये 2020 में जीती हैं। उसी प्रकार जो प्रेसिडेंट वहां के बने हैं उनका नाम है जो बिडेन, हैविंग डिफीटेड जो अभी वर्तमान में है डोनाल्ड ट्रंप, उनको उन्होंने क्या किया है? हटाया है। गॉट it? चलो आगे चलते हैं। Recently which organisation has launched team halo, team halo, hello जो भी समझे आप, team halo initiative to counter the misinformation around COVID nineteen vaccine. हाल में ही किस संगठन ने कोविड नाइन्टीन टीकों के आसपास गलत सूचना का सामना करने के लिए हेलो नाम की पहल शुरू की है? तो याद रखना उसका नाम है बेटा क्या? वर्ल्ड यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। बिल्कुल सही बोला आपने, याद रखना। टोटल मेंबर बेटा 193, बिल्कुल याद रखिए। वर्ल्ड डब्ल्यू टी ओ बेटा बिल्कुल ठीक है 164 बिल्कुल याद है। डब्ल्यू एच ओ मुझे उम्मीद है कि आपको याद होगा 193, 194, एंड ये भी आपको याद होगा 190, बिल्कुल याद होना चाहिए, बिल्कुल याद होना चाहिए। वेरी गुड। अगला, अभी हाल ही में एक मीटिंग होती है बिम्स्टेक, जो कि मीटिंग हुई 2020 में। आपको बताना है ऑर्गेनाइज जो हुआ वह कौन सी कंट्री ने उसको चेयरमैन किया, किसने कंट्री ने उसको अध्यक्षता की? इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका या म्यांमार? मुझे ये भी बता दो कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। दो चीज मुझे बता दो। पहला, इसका फुल फॉर्म मुझे बताओ, और मुझे बताओ इसमें क्यों टोटल कितनी, how many country है। मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग बता ले जाओगे। पहला इसका फुल फॉर्म और दूसरा how many country in BIMSTEC. Yes, याद रखना इसका जो फुल फॉर्म होगा बेटा वो फुल फॉर्म होगा Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. याद रखना बांग्लादेश, श्रीलंका, इंडिया, नेपाल, भूटान, थाईलैंड और म्यांमार, ये करीब सेवन ऐसी कंट्री हैं जो बिम्स्टेक में शामिल हैं। ठीक है, और मीटिंग कहाँ हुई? श्रीलंका में। अगला, Which of the following is not a credit rating agency, आपको बताना है इसमें से कौन सी ऐसी एजेंसी है, ये कौन सा ऐसा, आ, है जो क्रेडिट एजेंसी नहीं है। बेटा वेरी गुड, बॉबी, मंदीदीपा, मंडल, गुलशन, बेटा बहुत ही शानदार, very good to all the member, very good. अब जरा समझना, इसको कहते हैं बेटा world anti doping agency. World anti doping agency, जैसे नहीं विश्व में कोई स्पोर्ट पर्सन ने कुछ, कुछ ड्रग्स ले लिया दौड़ने के लिए, कुछ फास्ट भागने के लिए, जो एंटी है उसका नाम है वाडा, है ना। जो वाडा है वह रेटिंग एजेंसी नहीं है। बाकी जो हमारा फिच हो गया, हमारा क्रिसिल हो गया, हमारा मोडी हो गया और हमारा एसेपिन है, याद रखना ये सारी बेटा रेटिंग एजेंसी है। आ, वाडा कब बना? 1999 बन के तैयार हो गया। फिच कब बना? 14 में बना। क्रिसिल कब बना? 1997 में बन के तैयार हो गया। मूडी की स्थापना कब हुई? 1909 में बन के तैयार हो गया। और साथ में जो स्टैंडर्ड एंड पुअर है वो कब बना? वह बना सबसे पुराना है, 1860 में बन के तैयार हो गया। आगे चलता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट, अंसी नेशनल पार्क मैंने याद भी कराया है, आपको बताना है जो अंसी नेशनल पार्क है वह कौन से स्टेट में आता है, बताओ जल्दी मुझे जल्दी से। केरला, तमिलनाडु के मेघालय, कर्नाटका। याद रखना ये सारा बेटा कहां पर है? कर्नाटका। मैंने एक फॉर्मूला दिया था, आपको याद होगा। कर्नाटका में अंसी भी है, कर्नाटका में याद रखना बांदीपुर भी है, कर्नाटका में बेटा याद रखना बनेरगट्टा भी है, कुदेरमुख भी है। ये सारे कहां पर हैं? कर्नाटका में। कर्नाटका में अंसी और बंदीपुर, बनेरगट्टा और कुदेरमुख से मिलने गई। ठीक है, मैंने कराया था। अगला मुझे बताओ जल्दी से, Reserve Bank of India implemented the Basel three recommendation in India, यानी इंडिया में जो बेसल थ्री की गाइडलाइन थी, आप बताओ यह कब से लागू हुआ? इंडिया में जो बेसल थ्री की गाइडलाइन है मुझे बताओ यह कब से लागू हुआ? अगर मैं बोलूं उनके बारे में तो याद रखना जो बेसल बेटा वन आया वो बेटा आया 1988 में मीटिंग हुई और लागू हुआ 1992 में। ठीक है, जो बेसा बेसल टू लागू हुआ वो लागू हुआ 2006 में ग्लोबल, लेकिन हमारे यहाँ लागू हुआ एज पर द आरबीआई वो लागू हुआ बेटा 2009 में। ठीक है, बेसल थ्री जो लागू हुआ इंडिया में याद रखना वो लागू हुआ 1 जनवरी 2013 से। और याद रखना इसको सभी बैंकों को पूरा कर लेना था 2019 से, जो बढ़ा दिया गया, फिर किया गया इसको 2020 और फिर कर दिया गया कितना 2021। यानी कि सभी बैंकों को जो भी बेटा बेसल थ्री की गाइडलाइन है उसको फॉलो करना होता है। गाइडलाइन क्या है बेटा याद रखना, कैपिटल एडुकेसी रेशियो मेंटेन करना होता है सभी बैंकों को as per the Basel guideline. इसी कार का एक और फुल फॉर्म है सी आर ए आर बेटा। अगर मैं बोलूं वर्तमान में जो कार है बेटा वो टोटल है 11.5% इंक्लूडिंग बेटा बफर, यानी अगर हम बफर को भी शामिल कर लें जो बफर होता है करीब कितना 2.5%, तो हमारा भी कार कितना होना चाहिए 11.5%। यानी इंडिया का कोई भी bank अपने टोटल रिस्क कैपिटल का एक सर्टेन परसेंट अपने पास मेंटेन रखता है, उसे बेटा हम लोग क्या कहते हैं, कैपिटल एडुकेसी रेशियो उसको कहते हैं। याद रहेगा सभी लोगों को। चलो आगे, ready all the guys for the brain boosters के लिए। बेटा क्या पूछ रहे हो आप ऋषभ पटेल, बता दो मुझे जल्दी से, मैं देख नहीं पाया। गाइस रेडी हो सभी लोग ब्रेन बूस्टर के लिए? टाइम है आज मात्र 10 सेकेंड और आपको बताना है दो चीजें, अगर याद है तो। bank का हेडक्वार्टर और bank का बताना है आपको पंचलाइन। दो चीजें बतानी है, bank का हेडक्वार्टर और बताना है bank का punchline. Okay, time start now. Try to memorise, सोचो जरा। ओके बेटा, वाडा का आपने पूछा था हेडक्वार्टर ये सब ना, याद रखना कनाडा, कनाडा की कैपिटल ओटावा कनाडा में है। और आपको बताना है लास्ट में कि आउट ऑफ 6 आपके कितने सही हुए। आपको यह भी बताना है लास्ट में कि आउट ऑफ 6 आपके कितने सही हुए। आपको बताना है टू ऑल ऑफ यू कि भाई सर मेरा 6 में कितना सही हुआ। यह है ब्रेन बूस्टर पहला है बेटा। ओके वेरी गुड, बहुत ही शानदार बेटा, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। चलो आंसर देखते हैं। ओहो, सारे आंसर सामने हैं, अब मिला के मुझे आंसर भी दे देना सभी लोग, ठीक है। Kolkata, Allahabad bank, a tradition of trust, Andhra bank, Hyderabad, where India banks, Axis bank, Mumbai, बढ़ती का नाम जिंदगी, bank of Baroda, Vadodara, India's international bank, bank of India, Mumbai, relationship beyond banking, bank of Maharashtra, Pune, एक परिवार एक bank. यानी इसमें देखो तीन चीजें याद करने वाली है। पहला वडोदरा जिसका मुंबई में नहीं है, दूसरा आंध्रा जिसका मुंबई में नहीं है, तीसरा इलाहाबाद जिसका मुंबई में नहीं है, और चौथा bank ऑफ महाराष्ट्र जिसका मु-, इंडिया, अ, मुंबई में नहीं है। अब बताओ मुझे आउट ऑफ सिक्स किन के सही हुए कितने? यस, चलो वेरी गुड। कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती है। पहला ब्रेन बूस्टर है, जरा आप ट्राई करें, दूसरे में हमारा क्या परफॉर्मेंस है, ठीक है। चलो रेडी, अगेन फिर टाइम टेन सेकेंड्स। ओके बताओ आंसर। हेडक्वार्टर और पंच लाइन, हेडक्वार्टर और पंच लाइन बताओ मुझे जल्दी से। ऋषभ मैं बताऊंगा, टेंशन नहीं, मैंने कराया है ऋषभ, टेंशन नहीं लेना, याद हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत ही शानदार, वेरी गुड, बहुत ही शानदार बेटा। ओहो देखो जिनका स्कोर कम आ रहा, बस प्रैक्टिस करो। जो डेली सेशन मेरा देखता है, जो मेरा सेशन डेली देखता है, मैं उनको कहना चाहता हूं, डेली आपने अगर सेशन को देखा होगा तो कुछ ना कुछ आपको हमेशा नया मिलेगा। मैं अभी दो टाइम आता हूं, एक आता हूं मॉर्निंग इलेवन थर्टी पर और एक आता हूं शाम को फाइव थर्टी पर, जिनका टारगेट है एसबीआई। बस डेली फॉलो करो, दो तीन दिन तक देखो, आपको खुद एहसास हो जाएगा कि आपको इस फोर्टी फाइव मिनट्स में क्या-क्या मिलता है, गारंटी है। ओके चलो मैं आंसर देता हूं। Okay ready. Oh my god, Bandhan Kolkata, आपका भला सबकी भलाई। Canara Bengaluru, together we can. Central bank of India Mumbai, central to you since nineteen eleven. Corporation Mangalore, prosperity for all. Dena bank Mumbai, trusted family bank. और फेडरल bank पता होगा, इस बार एग्जाम में पूछा है, CLERK के एग्जाम में, Kochi Kerala, your perfect banking partner.
बहुत लोगों से मैंने होमवर्क पूछा था कि यूएनए, डब्ल्यूटीओ, यूओ और एडीबी के चेयरमैन कौन है। बहुत लोगों ने आंसर दिया, हम सभी को तहे दिल से शुक्रिया। याद रखना यूएनओ है एंटोनियो गुटरेस साहब, एक नंबर। डब्ल्यूटीओ रॉबर्टो एजोबेडो, दो नंबर। चार्लिस मिसल, तीन नंबर। और एडीबी के हेडक्वार्टर मासाताकू आसाकावा, चार नंबर। यानी ये मेरा है होमवर्क का सोल्यूशन। और याद रखिए बहुत लोगों ने आंसर दिया, उन सभी को तहे दिल से शुक्रिया कि आप लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। मैं हमेशा कहता हूं पूरा भारत आपको देख रहा है, आप जरूर अपना कोशिश करें कि आपका भी नाम ये सामने दिखे। ओके, तो भाई सभी को, भाई सभी को बहुत बहुत बधाई, congratulation to all of you जो पार्टिसिपेट करते हैं। कुछ इसमें ऐसे नाम मैं नाम नहीं, नाम नहीं ले रहा हूँ, कुछ ऐसे हैं जो डेली फोकस करते हैं कि मेरा नाम टॉप टेन में हो। रेस में दौड़ना है और रेस में जीतना भी है दोस्तों। देखो जब तक जुनून नहीं होगा ना कि मेरा नाम भी हो, तो देखिए जुनून नहीं होगा ना, आपका नाम नहीं हो सकता है कि नहीं कल मेरा नाम होना चाहिए, यानी और जो जुनून को जिसने बरकरार कर लिया डेली, बस वही तो विजेता कहलाता है। चलो आज का होमवर्क आपको बताना है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ। आपको बताना है कि इन कंट्री, इस ग्रुप ऑफ नेशंस की जो कंट्री की करेंसीज है वो क्या है, और बताना क्या है, बस कुछ नहीं, जैसे ही ये वीडियो बंद होता है उसके फाइव मिनट्स के बाद इसी वीडियो के नीचे आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि आपका आंसर क्या है। ठीक है, do not worry, tension नहीं, जैसे ही वीडियो खत्म होगा फाइव मिनट्स के बाद इस वीडियो के नीचे बताना कमेंट बॉक्स में कि सर इसका आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि कल इतने आंसर मेरे पास आएंगे कि पूरा भारत आपको देखेगा। टू ऑल ऑफ यू, तो थैंक यू टू ऑल। और, अ, डरना नहीं, डर के आगे जीत है बेटा रश्मि, ठीक है। चलो, और जिनको स्पेसिफिक बैच करना है एसबीआई का, उनके लिए मैं क्लास लेता हूँ डेली सेवन थर्टी टू नाइन थर्टी पे पूरा एक बैच में मैथ्स भी होगा, रीजनिंग भी होगा, इंग्लिश भी होगा, जीए भी होगा और, आ, क्वांट भी होगा। उस बैच में जुड़िए। बाकी मोर डिटेल के लिए, आ, लॉग इन करिए Mahendra डॉट ओ आर जी को। साथ में अगर आपको क्लास की पीडीएफ चाहिए, कोई भी नॉलेज अपडेट चाहिए, तो बस आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। इस ग्रुप का नाम है राजीव महेंद्रा जीए। यह है स्पेशली दुख खत्म करने के लिए है, जीए के लिए दोस्तों, ठीक है ना। नेक्स्ट वन, अगर आपको सेशन पसंद आया, लगा कुछ ना कुछ आपको नया मिला है, तो मुझे ज़रूर बताइए, अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए और सेशन को लाइक भी करिए, कमेंट भी करिए। और अगर अभी तक आपने सेशन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। Thank you.